हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? क्या आप जब सुबह उठते हैं तो आपके जॉज़ में दर्द बना रहता है? ऐसा आप फील करते हैं कि दर्द है, या हेडेक आपको रहता है जब भी सुबह उठते हैं तो? तो ये ब्रुक्सिज्म के कारण हो सकता है। तो इस वीडियो में समझेंगे ब्रुक्सिज्म के बारे में, क्या causes होते हैं इसके, क्या-क्या आपको प्रॉब्लम हो सकती है और treatment क्या होता है इसका। चैनल में अगर नए हैं या पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करेंगे नोटिफिकेशन के लिए। शुरू करते हैं। मैं हूं Dr. Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry. समझते हैं ब्रुक्सिज्म मतलब दांतों को क्लेंच करना। ब्रुक्सिज्म एक condition है जिसमें दांतों में चबाने की आदत होती है, क्लेंचिंग होती है। अब ये इंटेंशनली और अनइंटेंशनली हो सकती है। मतलब कई बार गुस्से में जैसे आप करते हैं तो आपको पता है कि आप ऐसा कर रहे हैं, उसको भी हम क्लेंचिंग बोलते हैं। और सबसे ज़्यादा होता है नाइट में, जब आपको पता नहीं होता है कि आप दांतों को ग्राइंड कर रहे हैं, घिस रहे हैं या फिर आपको चबाने की आदत है, इसको हम बोलते हैं ब्रुक्सिज्म की प्रॉब्लम। ब्रुक्सिज्म से क्या प्रॉब्लम आपको हो सकती है? सबसे पहले जैसे स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया, jaw pain, unusual jaw pain, आपको पता नहीं चलेगा कि क्यों दर्द हो रहा है, समझ नहीं पाएंगे आप, पूरे जबड़े में दर्द हो सकता है, किसी स्पेसिफिक जगह आपको दर्द हो सकता है। इसके अलावा दांत ग्राइंड होने लग जाएंगे आपके, दांत आपके नॉर्मल साइज से छोटे दिखेंगे अगर काफ़ी समय से ब्रुक्सिज्म का प्रॉब्लम आपको है तो। घिसने के कारण आपको सेंसिटिविटी, टूथ सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम भी इससे होती है। साथ-साथ में गम रिसेशन, मसूड़े नीचे जाने की भी प्रॉब्लम होती है। ज़्यादातर इसमें आपको प्रॉब्लम होती है डेंटल Problems. और जैसे मैंने आपको बताया जॉ में पेन होगा, हेडेक, सर में भी आपको दर्द फील होगा। अब causes क्या हैं इसके, किस कारण से हो सकता है ये? तो पहला तो है कि मल अलाइंड टीथ है अगर आपके, जैसे नॉर्मल हमारी बाइट होती है, ऊपर और नीचे के दांत जबड़े अच्छे से मिलते हैं, वैसे अगर नहीं मिल रहे हैं, आड़े तिरछे दांत है आपके, कहीं प्रेशर कम लग रहा है, कहीं ज़्यादा लग रहा है, तो इसके कारण भी क्लेंचिंग होती है, ब्रुक्सिज्म होता है। इसके अलावा स्ट्रेस के कारण होता है ये। स्ट्रेस अगर आपको ज़्यादा रहता है, anxiety ज़्यादा रहती है, गुस्सा ज़्यादा आता है, तो भी ब्रुक्सिज्म हो सकता है। आप समझ लेते हैं इसके treatment के बारे में। अगर ब्रुक्सिज्म की प्रॉब्लम है आपको तो स्ट्रेस रिलीविंग एक्सरसाइज आपको करनी चाहिए, जैसे मेडिटेशन है, ऐसी एक्सरसाइजेस जिससे आपका स्ट्रेस कम हो, anxiety आपको फील ना हो, ऐसी condition से आप बचें। योगा आप कर सकते हैं, मेडिटेशन आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है, जब भी आप सोने जा रहे हैं तो उसके कुछ समय पहले कैफ़ीन वाले प्रोडक्ट्स ना लें, अल्कोहल ना लें, तो इसकी, इससे आपकी जो स्लीप क्वालिटी है वो इंक्रीज़ होती है और ब्रुक्सिज्म से आप बच सकते हैं। अगर आपको नाइट में ब्रुक्सिज्म की प्रॉब्लम होती है, नहीं ठीक हो रही है, तो आप इसके लिए माउथ गार्ड्स बनवा सकते हैं। डेंटल चेकअप आपको करवाना होगा स्पेशल आपके लिए बनाए गए माउथ गार्ड्स होते हैं जो अगर आप क्लेंच भी करते हैं तो आपके दांतों में उतना प्रेशर नहीं आने देंगे, आपके जॉज में उतना प्रेशर नहीं आता। धीरे धीरे इससे आपकी हैबिट भी कम होते जाती है। तो माउथ गार्ड्स आप बनवा सकते हैं। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन ब्रुक्सिज्म के बारे में। अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है तो इसको इग्नोर नहीं करना है, आगे चलकर ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, डेंटल प्रॉब्लम भी इससे ज़्यादा आपको हो सकती है। आपको एक बार चेकअप ज़रूर कराना है। बच्चों में अगर ऐसी प्रॉब्लम आप देख रहे हैं तो इग्नोर नहीं करना है, ज़रूर से आपको चेकअप इसके लिए कराना है। बहुत से ऐसे कारण होते हैं, बहुत से ऐसे डेंटल Problems होती हैं जिसका कारण ही नहीं पता होता कि ये हो क्यों रहे हैं, हम समझ ही नहीं पाते। तो ब्रुक्सिज्म भी उनमें से एक है। अगर ऐसी प्रॉब्लम आपको समझ में आती है तो चेकअप आपको ज़रूर कराना है। होपफुली वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना और शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ वीडियोस को शेयर करिए। चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.